Principles of Systematics module 188, Natural Enemies. Natural enemies को हम तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड करते हैं। इसमें से जो पहली कैटेगरी है प्रीडेटर्स, दूसरी जो कैटेगरी है वो पैरासिटाइड्स और थर्ड कैटेगरी पैथोजेंस। अब हम बारी बारी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रीडेटर्स की। प्रीडेटर्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं which kills and consume other organisms. जिस ऑर्गेनिजम्स को ये किल करते हैं, कंज्यूम करते हैं, उसको प्रे कहते हैं। आमतौर पर यह देखा गया है कि जो प्रे है इसका साइज प्रीडेटर के मुकाबले में काफ़ी छोटा होता है, यानी जो प्रीडेटर है वो अपने से छोटे साइज के प्रे के ऊपर अटैक करते हैं, उसको किल करते हैं और उसको कंज्यूम करते हैं। जैसे लॉयन की अगर हम बात करें तो लॉयन एक प्रीडेटर है, ये लाइव एनिमल्स को किल करके फिर खाते हैं। इसी तरीके से स्पाइडर्स प्रीडेटर्स हैं, ये लाइव इंसेक्ट को पकड़ते हैं और उसका जो सैप है उसको सक करते हैं। इसी तरीके से लेडी बीटल्स, ये भी प्रीडेटर्स की एग्जाम्पल्स हैं, ये भी लाइव इंसेक्ट को पकड़ के उसके ऊपर फीड करते हैं, उसको कंज्यूम करते हैं। तो प्रीडेटर बेसिकली ऑर्गेनिजम्स का ऐसा ग्रुप है जो कि लाइव प्रे को किल करके उसके ऊपर फीड करते हैं। बहुत सारी दूसरी एग्जाम्पल भी, dragonfly, lady beetles, green lacewing, wasp, soldier beetles, hoverflies, birds, spider, stink bug, all these are the examples of natural enemies. अब इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो डिफरेंट ग्रुप ऑफ प्रीडेटर्स दिखाए गए हैं और ये दिखाया गया है ये किस ग्रुप के एनिमल्स के ऊपर या किस किस्म के इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम लेडी बीटल की बात करें तो लेडी बीटल एफिड्स, माइट्स और लेपिडोप्टेरा के एग्स के ऊपर फीड करते हैं। इसी तरीके से अगर हम ग्रीन लेस विंग की बात करें तो ये ऐसे इंसेक्ट्स हैं जो कि एफिड्स के ऊपर, लेपिडोप्टेरान एग्स और स्मॉल जो लार्वी हैं डिफरेंट इंसेक्ट्स के ऊपर, उनके ऊपर फीड करते हैं। इसी तरीके से हॉवर फ्लाइज की अगर हम बात करें तो ये एफिड्स के ऊपर फीड करते हैं। इसी तरीके से स्पाइडर्स, ये जनरलिस्ट प्रीडेटर्स हैं, इनकी जो होस्ट रेंज है वो काफ़ी बड़ी है, ये।
मॉथ के ऊपर फीड कर सकते हैं, लार्वी के ऊपर फीड कर सकते हैं, इंसेक्ट्स के एग्स के ऊपर फीड कर सकते हैं, इसी तरीके से निम्फ के ऊपर फीड कर सकते हैं। इवन ये अपने से जो छोटे स्पाइडर्स हैं उनके ऊपर भी फीड करते हैं। इसी तरीके से आंट्स ये एग्स और लेपिडोप्टेरान इंसेक्ट्स के लार्वी के ऊपर फीड करते हैं। इसी तरीके से जो ब्लू बर्ड है इसकी अगर हम बात करें तो ये कैटरपिलर्स और बीटल्स के ग्रब्स के ऊपर फीड करते हैं। ड्रैगन फ्लाई ये टर्माइट, मॉस्किटो लार्वी और एक्वेटिक इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते हैं। तो ये तमाम डिफरेंट किस्म के प्रीडेटर्स की एग्जाम्पल थी। अब अगर हम पैरासिटॉइड्स की बात करें तो पैरासिटॉइड्स क्या है? Parasitoids is basically an organism that have young that develop on or within the other organism. ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपने होस्ट के ऊपर डायरेक्ट फीड नहीं करते, बल्कि ये अपने एग्स होस्ट की बॉडी के ऊपर या होस्ट की बॉडी के अंदर ले करते हैं और जब इन एग्स की हैचिंग होती है, इनमें से यंग वंस बाहर निकलते हैं तो वो उस होस्ट की बॉडी के ऊपर फीड करते हैं। तो इस किस्म के जो नेचुरल एनिमीज हैं उनको पैरासिटॉइड्स हम कहते हैं। पैरासिटॉइड्स की बहुत सारी एग्जांपल्स यहाँ पे दिखाई गई हैं। ब्राकोनिड वास्प, इकोनोमाइट वास्प, इसी तरीके से कैल्सिड वास्प, ये सारे के सारे पैरासिटॉइड्स हैं। यहाँ पे दिखाया गया है कि डिफरेंट किस्म के जो पैरासिटॉइड्स हैं वो किन इंसेक्ट्स के ऊपर या लार्वी के ऊपर फीड करते हैं। तो इकोनोमिड इकोनोमिडी जो ग्रुप है इसके जो पैरासिटॉइड्स हैं ये लार्वी के ऊपर फीड करते हैं। इसी तरीके से ये हेलिकोवर्पा, आर्मी वार्म, कटवार्म और लूपर्स, इन तमाम जो लार्वी हैं इनके ऊपर ये फीड करते हैं। इसी तरीके से ये अगर हम ट्राइकोग्रामा की बात करें तो ये एग्स के ऊपर फीड करते हैं। कैल्सिड वास्प की बात करें तो ये एफिड्स के ऊपर फीड करते हैं। इसी तरीके से अगर हम ब्रैकोनिड वास्प की बात करें जो कि एक कॉमन पैरासिटॉइड है, ये बीटल्स के ऊपर, कैटरपिलर्स के ऊपर, फ्लाई के ऊपर और सा फ्लाइज के ऊपर फीड करते हैं। तो पैरासिटाइड्स बेसिकली ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो अपने होस्ट की बॉडी के ऊपर या उसकी बॉडी के अंदर अपने एग्स ले करते हैं। उनकी जब हैचिंग होती है उनमें से जो यंग वंस निकलते हैं वो उस होस्ट की बॉडी या उसके जो टिश्यूज हैं उसके ऊपर फीड करके गुजारा करते हैं। अगर हम तीसरी कैटेगरी की बात करें तो वो पैथोजेंस हैं। पैथोजेंस बेसिकली ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपने होस्ट से ना सिर्फ खुराक हासिल करते हैं बल्कि उसको नुकसान पहुंचाते हैं। जो पैथोजेंस हैं इसकी डिफरेंट टाइप्स हो सकती हैं। इसके अंदर बैक्टीरिया हो सकते हैं, इसके अंदर वायरसेस हो सकते हैं, इसके अंदर प्रोटोजोन्स हो सकते हैं। तो जो पैरासिटाइड्स।
वो डायरेक्ट किल नहीं करते, लेकिन जो पैथोजेंस हैं ये होस्ट की बॉडी के अंदर रहते हैं और होस्ट की बॉडी से फूड हासिल करते हैं और उनके अंदर डिजीज काज करते हैं या डिफरेंट डिजीज काजिंग ऑर्गेनिजम्स को ये फैलाने का सबब भी बनते हैं।